हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का T S G K class YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज का पहला प्रश्न है, मठ, मंदिर व स्तूप किस धर्म से संबंधित हैं? इसका सही जवाब है बौद्ध धर्म से संबंधित हैं मठ, मंदिर व स्तूप। अगला प्रश्न है, जैन धर्म व बौद्ध धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए? इसका सही जवाब है बिंबिसार के शासनकाल में जैन धर्म व बौद्ध धर्म दोनों के उपदेश दिए गए। अगला प्रश्न है, शून्यता का सिद्धांत किस बौद्ध दार्शनिक ने प्रतिपादित किया? इसका सही जवाब है नागार्जुन ने शून्यता का सिद्धांत प्रतिपादित किया। अगला प्रश्न है, बुद्ध की मृत्यु के बाद बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की? इसका सही जवाब है महाकश्यप ने बुद्ध की मृत्यु के बाद बौद्ध संगीति का अध्यक्ष किया। पांचवा प्रश्न है, भारत की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन कौन सी है? इसका सही जवाब है गतिमान एक्सप्रेस भारत की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला रेल चालक कौन थी? इसका सही जवाब है सुरेखा शंकर यादव भारत की पहली महिला रेल चालक थीं। अगला प्रश्न है, राजस्थान का लोक नृत्य कौन सा है? इसका सही जवाब है घूमर राजस्थान का लोक नृत्य है। अगला प्रश्न है, यूएनओ को शांति का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? इसका सही जवाब है यूएनओ को शांति का नोबेल पुरस्कार 2001 में दिया गया। अगला प्रश्न है, प्रयोगशाला में बनाया गया पहला कार्बनिक पदार्थ कौन सा है?
इसका सही जवाब है यूरिया प्रयोगशाला में बनाया गया पहला कार्बनिक पदार्थ है। अगला प्रश्न है, पुलित्जर पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? इसका सही जवाब है साक्षरता उपलब्धि के लिए पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है? इसका सही जवाब है तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। पहला राष्ट्रीय आपात, दूसरा राष्ट्रपति शासन, तीसरा वित्तीय आपात। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति किसके सिफारिश पर करता है? इसका सही जवाब है मंत्रिमंडल के लिखित सिफारिश पर राष्ट्रपति आपात की घोषणा करता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विज्ञान औद्योगिकी संस्थान कहाँ है? इसका सही जवाब है फरीदाबाद में राष्ट्रीय विज्ञान औद्योगिकी संस्थान स्थित है। अगला प्रश्न है, अस्थि से अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं? इसका सही जवाब है लिगामेंटस अस्थि से अस्थि के जोड़ को कहते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, पोलियो वैक्सीन का विकास कब हुआ? इसका सही जवाब है उन्नीस सौ बावन में सर्वप्रथम पोलियो वैक्सीन का विकास हुआ। अगला प्रश्न है, छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है? इसका सही जवाब है लगभग सात मीटर छोटी आंत की लंबाई होती है। अगला प्रश्न है, सपनों के अध्ययन को क्या कहते हैं? इसका सही जवाब है ओनिरोलॉजी सपनों के अध्ययन को कहते हैं। अगला प्रश्न है, यूनाइटेड प्रेस इंटरनेशनल किस देश की समाचार एजेंसी है? इसका सही जवाब है यूएसए की समाचार एजेंसी है यूनाइटेड प्रेस इंटरनेशनल। अगला प्रश्न है, संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक क्या है? इसका सही जवाब है कमल संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, दूध से दही का बनना किसका उदाहरण है?
इसका सही जवाब है किण्वन का उदाहरण है दूध से दही का बनना। दोस्तों, एक प्रश्न आप सभी के लिए है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वह प्रश्न है, डेमोक्रेटिक पार्टी किस देश की राजनीतिक दल है? दोस्तों, यह प्रश्न आप सभी के लिए है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।